मैं बड़े-बड़े एक्षपर्स को भी याद दिलाना चाहता हूँ कि गुजरात के सुनाओं में भाजपा का आवान था विख्षिद गुजरात से विख्षिद भारत का निर्मान गुजरात के नतीजों ने सिद्ध किया है कि सामान्य मानवी में विख्षिद भारत के लिए कितनी प्रबल आकांख्षा है संडे साफ है जब देश के सामने कोई चुनवती होती है तो देश की जनता का भरोसा बाजपा पर होता है जब देश पर कोई संकट आता है तो देश की जनता का भरोसा भाजपा पर होता है जब देश बड़े लक्ष तै करता है तो उनकी प्राप्ति के लिए देश वास्यों का भरोसा भाजपा पर होता है जब देश की आकांच्छा एक चरम पर होती है तो भी उनकी पूर्ती के लिए देश की जनता का भरोसा भाजपा पर ही होता है साथियों भाजपा के आज हम जहां पहुँचे हैं राज्यों में हो, स्थानिय स्वराज की निकायों में हो या खेंदर बेहो ऐसे ही नहीं पहुचे है पांच पांच पीडियां जनसंके जमाने से तपस्या करते हुए परिवार के परिवारों खपते रहे तब जाकर कि ये दल बना है तब जाकर कि हम यहां पहुचे है भाजपा के लिए लाखों समर्पित कारकरताओं ने अपना जीवन खपा दिया है व्यक्तिकत सूक व्यक्तिकत आकांचाएं व्यक्तिकत खुशी व्यक्तिकत महत्वकांचा व्यक्तिकत सभलता इन सबको तिलांजली देकर भाजपा का प्रत्यक कारकरताओं समाज और देश की सेवा करने में समाज और देश को ससक्त करने में जुटा रहता है हम विचार पर भी बल देते हैं और व्यवस्ता को भी सबल बनाते रहते हैं भाजपा अपने कार्करताओं की अथा संग्रण सक्ति पर बरोसा करके ही अपनी रणनीती बनाती है और सफल भी होती है उतार चड़ाव बाजपा के राज़ितिक जीवन में भी आए है लेकिन हमने आदर्शों और मुल्यों पर अडिग रहकर दिखाया है साथियों पिछले आठ वर्षों में देश में एक और बहुत बड़ा बड़ाव अनुभव किया गया है ये बड़ाव कार्यका भी है कार्य शैली का भी है भाजपा की सरकारे भी कार्य को छोटा नहीं समझती हम मानते हैं हर काम बड़े लक्षों की प्राप्ति का माध्यम बनता है इसलिए भाजपा की सरकारों ने गरीबों के लिए पक्के घर सवचाले गैस कनेक्शन बिजली कनेक्शन नल से जल बैंक में खाते मुप्त इलाज मुप्त भोजन इंटरनेट ऐसी बेसिक सुविदाओं पर फोकस किया है पहले की राजनिती में ये बहुत फैंसी विकात नहीं माना जाता था पहले की राजनिती में इसे बड़े काम के तौर पर देखा भी नहीं जाता था इसलिए आज जो भी सरकारी लाब है वो हर व्यक्ति हर छेत्र हर वर्ग जो उसका हगदार है उस तक तेजी से पहुँचने के लिए इमामदारी से प्रयास किया जाता है पूरा का पूरा पहुँचे इसके लिए टेकनलोजी का भी भरपुर उप्योग किया जाता है किस छेत्रा किस वर्ग किस समुदाई में कितने वोट है इस आधार पर न हम देश चलाते हैं न राज चलाते हैं न सरकारे चलाते हैं झालाते हैं